Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel Hindi GK tricks पर। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुगल साम्राज्य में, ठीक है। मुगल साम्राज्य से जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं इंपॉर्टेंट, वो सारे हम इसमें डिस्कस करेंगे। देखिए, आपने कोई सा भी एग्जाम्स दिया हो तो वहाँ पे आपको एक से दो क्वेश्चन जरूर से ज़रूर मुगल साम्राज्य से मिल जाता है। ये एक ऐसा टॉपिक है जो काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हम लगभग सिक्सटी क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे जो बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिए, पूरा देखिए, दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सोचिए मत, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है, भारत का पहला मुगल बादशाह कौन था? तो ये था बाबर, ठीक है। भारत का पहला मुगल बादशाह बाबर था। और फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चन इसी सीरीज, मतलब जैसे इसमें क्वेश्चन लिखे हुए हैं सेम टू सेम किसी ना किसी एग्जाम्स में वैसे ही पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यकालीन भारत में किसने पहली बार युद्ध में तोपों का इस्तेमाल किया? तो ये क्या था? बाबर ने ही, ठीक है। किसने किया था फ्रेंड्स? बाबर ने। और जो पानीपत की प्रथम लड़ाई थी वो जीतने का कारण भी यही था। नंबर तीन है, पानीपत की पहली लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई? तो ये लड़ी गई थी 1526 ईस्वी में। फोर है, पानीपत की लड़ाई में बाबर ने किसकी सेना का सामना किया था? तो बाबर ने जो सामना किया था क्या था? इब्राहिम लोदी की सेना का। फाइव है, बाबर ने, देखिए फ्रेंड्स बाहर नहीं है, मिसप्रिंट होगा, ये क्या है? बाबर। बाबर ने तुजुके बाबरी नामक अपने संस्मरण किस भाषा में लिखे? तो ये लिखे है फ्रेंड्स तुर्की भाषा में। किस भाषा में? तुर्की भाषा में। नेक्स्ट है सिक्स, भारत में मनसबदारी प्रथा किसने शुरू की? तो देखिए भारत में जो मनसबदारी प्रथा शुरू की थी की थी अकबर ने। सेवन है, कन्नौज का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? 1540 ईस्वी में। कब लड़ा गया था फ्रेंड्स? 1540 ईस्वी में। एट है, अबुल फजल किस सूफी संत के पुत्र थे? तो ये थे शेख मुबारक के। नाइन है, दिल्ली में हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया था? देखिए दिल्ली में जो हुमायूं का मकबरा बनवाया था, बनवाया था हाजी बेगम ने। नेक्स्ट है टेन, वर्ष सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर की संधि का प्रत्यक्ष उद्देश्य क्या था? तो ये क्या था प्रत्यक्ष उद्देश्य? शिवाजी और बीजापुर के सुल्तान के बीच विवाद के बीज बोना, ठीक है। इलेवन है, किस लेखक ने अकबर के दीन इलाही को उसकी मूर्खता का ना कि बुद्धिमत्ता का स्मारक कहा? तो ये कहा था बीसेंट स्मिथ ने। किसने कहा था? नेक्स्ट है ट्वेल्व, ताजमहल यानी जो ताजमहल है, ताजमहल को संगमरमर में स्वप्न कहा जाता है। तो किस किस स्मारक को पत्थर में स्वप्न कहा जाता है? तो पत्थर में जो स्वप्न कहा जाता है वो कहा जाता है पंच महल को। नेक्स्ट थर्टीन, जहांगीर के काल में मुगल दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? तो ये था कैप्टन विलियम हॉकिंस। कौन था friends? Captain William Hawkins. Fourteen है, शाहजहां के शासनकाल में कौन सा विदेशी यात्री भारत आया? तो यह आया था मनुची। कौन आया था फ्रेंड्स? मनुची। नेक्स्ट है फिफ्टीन, मेधावी राजस्व अधिकारी टोडरमल ने भगवान दास, हुमायूं, बाज बहादुर एवं शेर शाह में से किसके अधीन सेवा की? तो किसके की थी फ्रेंड्स? शेर शाह की। सिक्सटीन है, अकबर का प्रसिद्ध राजस्व मंत्री कौन था? यानी अकबर का राजस्व मंत्री कौन था? तो कौन था फ्रेंड्स ये? टोडरमल। तो टोडरमल क्या था? अकबर का राजस्व मंत्री था। सेवनटीन है, महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया? तो महाभारत का जो फारसी में अनुवाद किया था वो क्या था? बदायूनी ने। एटीन है, फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया? ये करवाया था अकबर ने। नाइनटीन है, अकबर अपना धार्मिक विचार विमर्श कहाँ करता था? तो ये करता था इबादत खाना में, ठीक है। ट्वेंटी है, अकबर का अभिरक्षक कौन था? तो देखिए अकबर का अभिरक्षक था बैरम खां। ट्वेंटी वन है, औरंगजेब, जहांगीर, अकबर एवं बलबन में से किस शासक ने जजिया कर समाप्त किया? तो ये क्या था? अकबर ने। ट्वेंटी टू है, राजा बीरबल, राजा मानसिंह, टोडरमल एवं तानसेन में से कौन दीन इलाही का सदस्य बना? तो ये बना था राजा बीरबल। नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री, किसके में तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी? तो ये लिखी थी अकबर के शासनकाल में। ट्वेंटी फोर है, किस मुगल शहंशाह ने तमाकू के प्रयोग का निषेध किया? तो ये क्या था? जहांगीर ने। ट्वेंटी फाइव है, किस मुगल शहंशाह ने अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की? तो ये की थी शाहजहां ने। ट्वेंटी सिक्स है, बाबर, हुमायूं, औरंगजेब और जहांगीर में से किस मुगल शासक ने संगीत और नृत्य पर प्रतिबंध लगाया? तो ये लगाया था औरंगजेब ने। ट्वेंटी सेवन है, ताजमहल किसके द्वारा बनवाया गया था? देखिए ताजमहल बनवाया गया था शाहजहां के द्वारा। नेक्स्ट है ट्वेंटी एट, अंग्रेजों ने सर भारत में सर टॉमस रो को किसके शासनकाल में भेजा? तो किसके? जहांगीर के शासनकाल में। नेक्स्ट है, आईने अकबरी किसके द्वारा लिखी गई? तो ये लिखी गई थी अबुल फजल के द्वारा। थर्टी है, किस मुगल सम्राट ने श्रीनगर में स्थित शालीमार बाग बनवाया था? तो देखिए ये बनवाया था शाहजहां ने। थर्टी वन है, औरंगजेब ने किस सिख गुरु की हत्या करवाई थी? तो ये करवाई थी गुरु तेग बहादुर की। थर्टी टू है, शेर शाह सूरी की महानता का क्या कारण था? देखिए शेर शाह सूरी की जो महानता का कारण था वो था प्रशासनिक सुधार। थर्टी थ्री है, किस युद्ध ने भारत में मुगल साम्राज्य की नींव रखी? तो ये रखी थी पानीपत का पहला युद्ध, यानी पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। थर्टी फोर है, अकबर के शासनकाल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? तो कौन था? टोडरमल, जो उसका राजस्व मंत्री था। थर्टी फाइव है, अकबर द्वारा बनवाए गए उपासना भवन का क्या नाम था? तो क्या था? इबादत खाना। थर्टी सिक्स है, कृष्ण देव राय किसके समकालीन थे? तो ये थे बाबर के। थर्टी सेवन है, सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ बैजू बावरा और तानसेन किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? तो किसके? अकबर के शासनकाल में। थर्टी एट है, बाबरनामा किसने लिखा? तो देखिए फ्रेंड्स, बाबरनामा के राइटर है खुद बाबर। नेक्स्ट है थर्टी नाइन, किसके शासनकाल में मुगल चित्रकला शिखर पर पहुंच चुकी थी? तो किसके पहुंची थी ये? जहांगीर के। फोर्टी है, आईने अकबरी पुस्तक के लेखक कौन है? तो यह है अबुल फजल। फोर्टी वन है, कौन सी भाषा मुगल शासनकाल में भारत के दरबारों में व्यापक रूप में प्रचलित रही? तो ये रही थी फारसी भाषा। फोर्टी टू है, रामचरितमानस के रचयिता तुलसीदास किसके शासनकाल से संबंधित थे? तो ये थे अकबर के शासनकाल से। फोर्टी थ्री है, सती प्रथा को निरुत्साहित करने वाला मुगल सम्राट कौन था? तो ये थे अकबर। कौन था फ्रेंड्स? अकबर। नेक्स्ट है फोर्टी फोर, मुगल चित्रकारी किसके शासनकाल में पराकाष्ठ पर थी? तो ये थी जहांगीर के। फोर्टी फाइव है, अपने काल का महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में था? तो ये था अकबर के दरबार में। फोर्टी सिक्स है, मुगल प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया? तो क्या था? अकबर ने। फोर्टी सेवन है, भारत में ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाया था? किसने बनवाया था? शेर शाह सूरी ने। फोर्टी एट है, पानीपत की दूसरी लड़ाई किनके बीच लड़ी गई? तो ये लड़ी गई थी अकबर और हेमू के बीच। फोर्टी नाइन है, भारत में सबसे पहले तोपखाने का प्रयोग किया तो किसने किया था? बाबर ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, किसके शासनकाल के दौरान भारत में एक रुपये का सिक्का टकसालित किया गया? तो किया गया था शेर शाह सूरी के शासनकाल के टाइम पर। नेक्स्ट है फिफ्टी वन, राजा टोडरमल किसका सलाहकार था? तो ये था अकबर का। फिफ्टी टू है, अभिलेखों में फारसी के साथ साथ नागरी लिपि का उपयोग किसने किया? तो ये किया था शेर शाह सूरी ने। फिफ्टी थ्री है, मुगल काल का पहला भारतीय हिंदी विद्वान कौन था? तो ये था मलिक मोहम्मद जायसी। फिफ्टी फोर है, दारा शिकोह ने उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किस नाम से किया? तो ये किया था सिर्रे अकबर के नाम से। ठीक है फ्रेंड्स, किस नाम से? सिर्रे अकबर के नाम से। नेक्स्ट है फिफ्टी फाइव, औरंगजेब की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो ये हुई थी फ्रेंड्स अहमदनगर में, यानी औरंगजेब की मृत्यु कहाँ हुई थी? अहमदनगर में। फिफ्टी सिक्स है, मनसबदारी व्यवस्था का सूत्रपात किसने किया था? तो ये किया था अकबर ने। फिफ्टी सेवन है, किन मुगल सम्राटों ने स्वयं अपनी आत्मकथा लिखी? तो ये लिखी थी बाबर और जहांगीर ने। फिफ्टी एट है, किसने अंग्रेजों को भारत में अपनी फैक्ट्री स्थापित करने की अनुमति दी थी? तो ये थी जहांगीर ने। फिफ्टी नाइन है, मुगल न्यायिक प्रणाली किस पर आधारित थी? तो ये थी इस्लामिक कानून पर।
सिक्सटी है, 1540 ईस्वी में किस युद्ध के पश्चात हुमायूं को हिंदुस्तान के बाहर कर दिया गया था? तो ये कर दिया था कन्नौज का युद्ध था, कन्नौजिया बिलग्राम का। और फ्रेंड्स किसने हराया था ये? शेर शाह सूरी ने। तो देखिए यहाँ पे ये सिक्सटी क्विज मोस्ट इंपोर्टेंट है जो काफ़ी ज़्यादा मुगल साम्राज्य से पूछे जाते हैं। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।